आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, कोई भी आपका गियर बॉक्स है, उस गियर बॉक्स में हम लोग अगर oil seal इंस्टॉल करना है तो oil seal इंस्टॉल करने से पहले हम लोग को कुछ चीज को चेक करना पड़ता है। वो सब चीज क्या रहता है और वो सब चीज को हम लोग कैसे चेक करेंगे, इस वीडियो में हम लोग डिटेल में जानेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं, जिसमें हम लोग बात करेंगे कोई भी oil seal को इंस्टॉल करने से पहले हम लोग को क्या क्या गियर बॉक्स के अंदर में चेक कर लेना चाहिए।
आपको गियरबॉक्स में oil seal इंस्टॉल करने से पहले कुछ चीज़ का इंस्पेक्शन पहले से ही कर लेना चाहिए। सबसे पहला जो इंस्पेक्शन रहता है वो रहता है shaft का इंस्पेक्शन। आपको shaft को अच्छे से क्लीन कर लेना चाहिए, आपको देख लेना चाहिए कि shaft में रफनेस नहीं है। तो अगर shaft में रफनेस रह गया तो oil seal के इंस्टॉल के टाइम में आपका oil seal damage हो सकता है, इसलिए अच्छे से shaft को इंस्पेक्ट कर लिया जाता है। उसके बाद जो दूसरा चीज़ रहता है वो shaft को अच्छे से क्लीन कर लेना चाहिए, क्योंकि shaft के ऊपर में आपका डस्ट, डाट और कुछ भी पार्टिकल रहता है, वो सबको पहले से अच्छे से क्लीन कर लेना चाहिए आपको oil seal को इंस्टॉल करने से पहले। अगर आपका कहीं पर डस्ट या डाट पार्टिकल है या तो कहीं पर आपका कुछ भी रफनेस पार्टिकल है, इसको आप एमरी पेपर से भी क्लीन कर सकते हैं, जिससे आपका oil seal damage नहीं होगा। तीसरा जो चीज़ रहता है, आपका oil seal जो रहता है उस oil seal को अच्छे से चेक कर लेना चाहिए। अगर पहले से कहीं oil seal में कहीं कुछ डिफेक्ट होगा या पहले से ही फटा होगा तो आपका oil seal इंस्टॉल करने के बाद उससे ऑयल लीकेज होगा, इसलिए oil seal को इंस्टॉल करने से पहले आपको oil seal को भी अच्छे से इंस्पेक्शन कर लेना चाहिए। उसके बाद जो चौथा चीज़ आपको चेक कर लेना चाहिए वो होता है सील का कॉम्पैक्टिबिलिटी। आपको पहले से oil seal को चेक कर लेना चाहिए, उसका साइज क्या रहे, ये आपका प्रॉपर साइज में फिटिंग हो रहा है कि नहीं। उसके अलावा इसका कॉम्पैक्टिबिलिटी क्या है, ये आपके जो shaft में जो आपका रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से बना है कि नहीं बना है। आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से अगर ये नहीं बना है, आप दूसरा oil seal यूज करेंगे तो उसमें हो सकता है लोड ज़्यादा पड़ेगा तो आपका oil seal जल्दी damage हो सकता है। इसलिए आपका जो एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन के हिसाब से आपका oil seal को पहले से ही चेक कर लेना चाहिए। उसके बाद जो पांचवा चीज़ आपको चेक कर लेना चाहिए वो होता है Lubrication. आपका जो oil seal रहता है उसको इंस्टॉल करने से पहले उसके लिप में अच्छे से थोड़ा ऑयलिंग कर लेना चाहिए, जिससे आपका oil seal ड्राई ना हो। अगर आपका oil seal ड्राई नहीं होगा तो उस कंडीशन में oil seal लॉन्ग टर्म में रन करता है, इसलिए आपको oil seal को जो रहता है उसका Lubrication पहले से कर लेना चाहिए। छठा जो चीज़ रहता है वो रहता है सील का डायरेक्शन। आपको oil seal इंस्टॉल करने से पहले आपको पता होना चाहिए आपका oil seal का कौन सा साइड आउटर साइड में रहेगा और oil seal का कौन सा साइड इनर साइड में रहेगा। अगर आप oil seal को उल्टा लगा देंगे तो उस कंडीशन में भी ये प्रॉपरली shaft को सील नहीं कर पाएगा, जैसे आपका ऑयल लीकेज होगा। सातवां चीज जो, जो आपको चेक कर लेना चाहिए वो रहता है सील का हाउसिंग का लोकेशन। आपका जहां भी oil seal इंस्टॉल होगा उस पोजीशन में कहीं अगर आपका डाट या डस्ट या तो वो पार्टिकल आपका रफ है तो उस कंडीशन में भी आपका oil seal damage हो सकता है। इसलिए जहां पर आपका oil seal रेस्ट होगा उस पोजीशन को अच्छे से आपको इंस्पेक्शन कर लेना चाहिए और उस पोजीशन को अच्छे से क्लीन कर लेना चाहिए।
उसके बाद आपको जो oil seal इंस्टॉल किया जाता है उस कंडीशन में आपको चेक करना पड़ेगा हर जगह में जो प्रेशर है वो इक्वल प्रेशर तो आप देके इंस्टॉल कर रहे हैं। अगर आप एक साइड में ज़्यादा प्रेशर देंगे और दूसरे साइड में कम प्रेशर देके oil seal को इंस्टॉल करेंगे, जिस साइड में आप प्रेशर ज़्यादा देंगे उस साइड में आपका oil seal damage हो सकता है। इसीलिए कभी भी आपका oil seal जब इंस्टॉल करता है तो आपका जो प्रेशर रहता है वो इक्वली प्रेशर देके उसको अच्छे से इंस्टॉल करना चाहिए। उसके बाद जो पॉइंट रहता है वो पॉइंट रहता है अलाइनमेंट। आपको shaft का अलाइनमेंट और हाउसिंग का लोकेशन प्रॉपरली पता होना चाहिए। आपको पहले से shaft का पोजीशन प्रॉपर पोजीशन में रखना चाहिए। अगर shaft का पोजीशन प्रॉपर पोजीशन में नहीं होगा, आप oil seal को इंस्टॉल करेंगे तो वो प्रॉपर लोकेशन में फिट नहीं होगा, जिसकी वजह से आपका oil seal damage हो सकता है। तो आपका oil seal लगाने का कोई कारण नहीं रहेगा। इसलिए आपका जो shaft का अलाइनमेंट रहता है उसको पहले से आपको प्रॉपरली मेंटेन करके रखना पड़ेगा। उसके बाद आपको चेक करना पड़ेगा टॉर्क एंड फास्टनर को। अगर आपका oil seal इंस्टॉल करने के बाद आपको फ्लांज को टाइट करना पड़ा है या तो उसमें कुछ टॉर्क देना पड़ा है तो आपको प्रॉपरली चेक करना पड़ेगा। जितना आपका फ्लांज का टाइटनेस रहता है उस, उतना ही आपको फ्लांज को टाइटनेस करना चाहिए। अगर आप ज़्यादा फ्लांज को टाइटनेस करेंगे तो उसमें ज़्यादा लोड पड़ सकता है, इसकी वजह से आपका oil seal damage हो सकता है। उसके बाद आपको क्वालिटी कंट्रोल को भी प्रॉपरली चेक करना चाहिए। आ, हम लोगों ने जो भी पॉइंट बात की है वो सब पॉइंट को आपको डबल एक बार चेक कर लेना चाहिए और अच्छे से oil seal को इंस्टॉल करना चाहिए, क्योंकि एक ये इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट रहता है। अगर oil seal आपका damage हो जाएगा तो आपका बार बार इक्विपमेंट को स्टॉप करना पड़ेगा, जिससे आपका रन रनिंग कॉस्ट भी ज़्यादा हो जाएगा और मेंटेनेंस कॉस्ट भी बढ़ जाएगा। इसी तो आपका जो मेंटेनेंस रहता है वो आपका oil seal इंस्टॉल करने से पहले हर चीज़ को दो बार इंस्पेक्ट कर लेना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में हम लोगों ने कुछ ऐसे पॉइंट के बारे में बात किया जो सब पॉइंट को हम लोगों को पहले से ही चेक कर लेना चाहिए आपका oil seal को shaft में इंस्टॉल करने से पहले। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा ही पसंद है या तो आप लोगों ने इस वीडियो से कुछ भी नया सीखा है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलिए।